नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल the Sastra Voice में। मित्रों, आज मंगलवार है। इस दिन हनुमान जी का पूजन करने से जातक के जीवन में आ रहे सभी संकटों व परेशानियों का नाश होता है। मान्यता है कि यदि आप लाख कोशिशों के बाद भी आर्थिक समस्या से छुटकारा नहीं पा रहे तो मंगलवार के दिन किया गया एक विशेष उपाय आपकी किस्मत बदल सकता है। अगर आप जीवन में आर्थिक संकट का सामना कर रहे हैं तो मंगलवार के दिन पैर में काला धागा बांधें। कहते हैं कि पैर में काला धागा बांधने से आर्थिक लाभ मिलता है। ध्यान रखें कि काला धागा हमेशा दाहिने पैर में बांधना चाहिए और इसे बांधने से बुरी नज़र भी दूर होती है। साथ ही आपके आसपास नेगेटिविटी भी खत्म होती है और घर में सुख समृद्धि का वास होता है। इतना ही नहीं, पैर में काला धागा बांधना स्वास्थ्य के लिहाज से भी लाभकारी माना गया है। जिन लोगों को पेट दर्द की समस्या रहती है उन्हें पैर के अंगूठे में काला धागा बांधना चाहिए। इससे आपकी पेट संबंधी समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। काला धागा बांधते वक्त ध्यान रखें कि उस पैर में किसी अन्य रंग का धागा नहीं होना चाहिए। यदि आप हनुमान की कृपा पाना चाहते हैं तो मंगलवार के बाद हनुमान मंदिर में जाकर चमेली के तेल का दीपक जलाएं। फिर वहीं बैठकर हनुमान चालीसा व हनुमाष्टक का पाठ करें। यह काफ़ी लाभकारी होता है और इससे जातकों की सभी परेशानियां दूर होती हैं। मंगलवार के दिन हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए कई लोग व्रत भी करते हैं और इस व्रत में केवल एक समय मीठा भोजन ग्रहण करना चाहिए। मंगलवार के दिन भगवान हनुमान के भक्त उनकी विधिवत पूजा अर्चना करते हैं और उपवास रखते हैं। मान्यता के मुताबिक इस दिन सच्चे मन से हनुमान जी की आराधना करने से भक्तों की हर मुराद पूरी होती है और उनके जीवन से सभी प्रकार की परेशानियां दूर हो जाती है। जब किसी व्यक्ति की कुंडली में शनि, मंगल, राहु और केतु जैसे पापी ग्रहों के दुष्प्रभाव होते हैं तो उसे मंगलवार को हनुमान जी पूजा करने की सलाह दी जाती है। मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर में चमेली के तेल का दीपक जलाएं। फिर वहीं बैठकर हनुमान चालीसा और हनुमाष्टक का पाठ करें। इससे जातकों की सभी परेशानियां दूर हो जाती है। हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए जो लोग मंगलवार को व्रत करते हैं उन्हें केवल एक समय मीठा भोजन ग्रहण करना चाहिए। मंगलवार के दिन हनुमान जी को बूंदी का भोग लगाएं और अपने आसपास बूंदी का प्रसाद बांटें। इससे मंगल दोष समाप्त होता है। मंगलवार के दिन बंदरों को गुड़ चना खिलाने से भी हनुमान जी आशीर्वाद मिलता है। मंगलवार के दिन पैर में काला धागा बांधने से आर्थिक लाभ मिलता है।
काला धागा हमेशा दाहिने पैर में बांधना चाहिए और इसे बांधने से बुरी नज़र भी दूर होती है। साथ ही आसपास नेगेटिविटी भी खत्म होती है और घर में सुख समृद्धि का वास होता है। पैर में काला धागा बांधना से स्वास्थ्य के लिहाज से भी लाभकारी माना गया है। अंगूठे में काला धागा बांधने से पेट संबंधी समस्याओं से छुटकारा मिलता है। काला धागा बांधते वक्त ध्यान रखें कि उस पैर में किसी अन्य रंग का धागा न बंधा हो। मंगलवार को ना करें ये काम। मंगलवार के टोटके। मंगलवार को काले रंग के वस्त्र न पहनें। इस दिन लाल और नारंगी रंग के कपड़े पहनने से मंगल दोष का प्रभाव कम होता है। मंगलवार के दिन स्त्री सौंदर्य प्रसाधन सामग्री न खरीदे। मान्यता है कि ऐसा करने से उनके वैवाहिक जीवन में समस्याएं आने लगती है। मंगलवार के दिन बाल कटवाना, दाढ़ी बनाना, नाखून काटना अशुभ माना जाता है। मान्यता के मुताबिक इस दिन ये सभी काम करने से व्यक्ति को अपने जीवन में धन और बुद्धि की हानि होती है। मंगलवार के दिन घर से गुड़ खाकर यात्रा पर निकलें। मंगलवार के दिन मांस और मंदिरा का सेवन ना करें, इससे कामों में बाधाएं आती है। मंगलवार के दिन किसी को उधार न दें। कहा जाता है कि दिन दिया गया उधार वापस नहीं आता। मंगलवार के दिन भूल कर भी भाई और मित्र से विवाद न करें, क्योंकि इसकी वजह से आपको जीवन भर पछताना पड़ सकता है। मंगलवार का दिन ब्रह्मचर्य के पालन करना चाहिए। एक, काला धागा मंगलवार को पहने। शास्त्रों के अनुसार यदि आप अपने दाएं पैर में मंगलवार के दिन काला धागा बांधते हैं तो आपके घर में जीवन में धन की समस्या बहुत जल्द दूर हो जाएगी। दो, पेट दर्द की शिकायत दूर करता है काला धागा। आपने बहुत सारे लोगों को पेट दर्द की शिकायत के बारे में सुना होगा। पेट दर्द की समस्या कई बार नाभि हिल जाने के कारण भी होती है। ऐसे लोगों को दोनों पैरों के अंगूठे में काला धागा बांधना चाहिए, आपको पेट दर्द की समस्या से राहत मिलेगी। तीन, पैर में चोट लगने पर काला धागा पहने। कई बार पैर में चोट लग जाती है और वो कई दिनों तक ठीक नहीं हो पाती। ऐसे में आप अपने पैरों को जल्दी ठीक करने के लिए अपने पैरों में काला धागा पहन लें, आपको राहत मिलेगी। चार, पैरों में दर्द महसूस होने पर काला धागा पहने। कई बार ज़्यादा काम करने की वजह से हमें बहुत ज़्यादा थकान महसूस होती है। पैरों में दर्द महसूस होता है तो आप अपने पैरों में काला धागा पहन लें। ऐसा करने से आपके पैरों का दर्द तुरंत चला जाएगा और आप अच्छा महसूस करेंगे।
पाँच। बुरी नज़र से बचाए काला धागा। कई सालों से इसे हाथ, पैर, गले और बाजू में बांधा जाता रहा है। इसे नज़र से बचने के लिए बांधा जाता है। हमारा शरीर पांच तत्वों से मिलकर बना है: आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी। इनसे मिलने वाली ऊर्जा हमारे शरीर की संचालन करती है। जब किसी इंसान की बुरी नज़र लगती है तब इन पंच तत्वों से मिलने वाली ऊर्जा, सकारात्मक ऊर्जा, हम तक नहीं पहुंच पाती। इसलिए कुछ लोग पैर में या गले में धागा बांधते हैं ताकि नज़र दोष से बचा जा सके। छह। नकारात्मक ऊर्जा को दूर करता है काला धागा। तंत्र शास्त्र के अनुसार काला धागा नकारात्मक ऊर्जा को सोखकर अपने भीतर समा लेता है और पहनने वाले पर नकारात्मक ऊर्जा का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। काला धागा शनि और राहु से संबंधित माना गया है। इसका संबंध भैरव बाबा से भी माना जाता है। वैष्णो देवी से श्रद्धालु भैरव बाबा का काला धागा अच्छे स्वास्थ्य के लिए लाते हैं। सात। शनि दोष से बचने के लिए काला धागा पहने। काला रंग ऊष्मा का अवशोषक होता है, इसलिए काला धागा बुरी नज़र व हवाओं को अवशोषित कर देता है। यह एक तरह से कवच का काम करता है। शनि दोष से बचने के लिए भी इंसान को काला धागा पहनना चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि कई बार चीजें आपको ठीक नहीं कर पाती, वहां एक छोटा सा काला धागा आपको कई सारी परेशानियों से बचा सकता है। हनुमान जी के उपाय। मंगलवार का दिन हनुमान जी का दिन माना जाता है और इस उपाय को सफल बनाने के लिए भी हनुमान जी की ही विशेष कृपा चाहिए। मंगलवार के दिन सुबह समय पूर्वक उठकर स्नान आदि के बाद हनुमान जी का स्मरण करें व उनसे अपने प्रत्येक तरह के दोषों की क्षमा याचना करें। हनुमान चालीसा का पाठ शुरू करें व ग्यारह बार हनुमान चालीसा पढ़कर काले धागे में ग्यारह गांठें बांधनी है। ध्यान रखें कि ग्यारह गांठें एक बार में ही ना बांधे, बल्कि एक बार पाठ संपन्न करें और फिर एक गांठ बांधें, फिर दूसरी बार संपन्न करें, फिर दूसरी गांठ बांधें। ग्यारह बार पाठ संपन्न होने और गांठ बंधने के बाद काले धागे को हनुमान जी के चरणों में अर्पण करें और उनसे जीवन के सभी प्रकार के दोषों को समाप्त करने की प्रार्थना करें। काले धागे पर हनुमान जी के सिंदूर से तिलक करें। इससे हनुमान जी कृपा से आप लाभान्वित होते हैं और समस्याओं का निवारण होता है। इस उपाय के बाद काले धागे को घर के मुख्य गेट पर बांध दें और हनुमान जी से अपनी एवं परिवार की रक्षा एवं खुशहाली की प्रार्थना करें। काले धागे को पैसे रखने के स्थान पर भी स्थापित कर सकते हैं। इससे घर की आर्थिक तंगी दूर होती है और रुपए पैसों की समस्या से छुटकारा मिलता है।
ये उपाय करने से हनुमान जी की कृपा आप पर होती है, जिससे आपके ऊपर नकारात्मक शक्तियां हावी नहीं होती और बुरी नज़रों के प्रभाव से बचाव होता है। मित्रों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वीडियो को लाइक भी कर देना।